आपके लिए आज का राश्रीक बताऊंगी आपको आपका दिन कैसा बीटेगा क्या कुछ होगा खास सारी बाते करेंगे लेकिन सबसे पहले सब्ता की शुरुआत हो रही है आज मंडे का दिन है और अभी आने वाले समय में बहुत सारे तीश तेवहार भी है और सबसे खास ब देवताओं की पूजा करें हम सारे नागों की पूजा करते हैं बहुत सारी लोग जो है नाग देवता को के लिए अपने घर के बाहर दूध रखते हैं बहुत सारे लोग इस्पेशली नाग को देखने जाते हैं उनका आशरवार लेते हैं बहुत सारी वीडियो पर जानका क्या है त voting हमनी जाना कि आज का पंचांग है अब बारियाँ अब कि राशिफल की शुरुआत करेंगे पहली राशी के सान by मेश राशी अज का दिन मेश राशी वालों के लिए बहुत ही जादा खासर रहने वाला है लेकिन ओपिस में ध्यान दीजेगा, किसे से विवाद होने की संभावना भी दिख रही है लेन देन से जुड़े कारे आज आपके पूरे होंगे कहीं पैसा फसा हुआ था, अटका हुआ था, वो पैसा आ जाएगा आज के दिन सेहत का ध्यान देना है, बॉड़ी के मिड़ पार्ट में कोई दिखकत आ सकती है महिलाओं को आज मासिक धर्म से जुड़ी दिखकते आने वाली है तो थोड़ा ध्यान देना होगा, बाकी पैसे के मामले में स्कती ठीक है परिवार में आज के दिन कोई आप से आप पे सवाल खड़े कर सकता है साथ ही साथ आज के दिन जो है कोशिश करनी है रिष्टों में आप honesty रखे मानदारी रखे महा उपाई दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं तो शिव जी की पूजा जरूर करें आपके लिए आज है वाइट लखी नंबर की बात करूँ है टू और भाग स्टार के तौर पर मैं आपको दोंगी पांच में से साढ़ी तीन स्टार व्रिशब राशी व्रिशब राशी के लोगों को आज के दिन सोच समझकर बोलने की जरूरत है क्योंकि आज आज आपके मूं से गलत शब्द निकल सकते हैं जिसकी वज़से रिष्टा खराब हो सकता है किसी से आज चाहे आप बाहर हो या घर में सोच समझकर ही बोलीगा आपके लिए एक सबसे बड़ा सजेशन यही है साथी साथ आज के दिन सेहत का भी थोड़ा दियान देना है गले से उपर आपको आज दिक्कते हो सकती हैं पैसों के मामले में स्थिती ठीक है पैसा कहीं से आने के बारे में आपको पता चल सकता है स्टूडेंट्स आज के द नंबर की बात करूं है थ्री और भागिस्तार के तौर पर में आज को रूँगे पांच में से साधी तीन स्टार मिथुन राशी मिथुन राशी के लोगों को आज के दिन अच्छा रजल्ट मलने वाला है काम में मल लगेगा को इंपोर्टेंट रिस्पॉंसिबिटी दी जा स रिष्टों में माता-पिता के साथ आज शाम के समय दिन के उत्राद में कहा सुनी हो सकती है गुस्सा कंट्रोल कीजिए क्योंकि माता-पिता है उनके साथ आपका ऐसा व्यवहार जो है ना आपको अच्छा लगेगा ना उन्हें अच्छा लगेगा तो इसलिए कोशुश कर आपको पसंद नहीं आ रहा है तो चुप होना सीखिए ना की जवाब देना बाकी बात करें सिहत की तो घुटनों से जोड़ी अहड़ीयों से जोड़ी दिक्कते आ सकती हैं पैसों के मामले में आज के दिन खर्चा बहुत जादा रहेगा लव पार्टनर्स आज के दिन करकराशी के लोगों को आज के दिन अपने काम में थोड़ा सा जादा जो है आपको मेहनत देनी होगी क्योंकि हो सकता है कि आपके इस काम पे सवाल खड़े किये जाएं बिजनसमैन लोगों की कोई इंपोर्टन डील बीच में पसने वाली है जादा excitement किसी भी काम में दिखा आपके लिए गलत हो सकता है सेहत के लिए हाथ से दिन अच्छा है पैसों के मामनें विस्तिती ठीक है लेकिन रिष्टों को बचाने की पकड़ने के जरूरत है क्योंकि आज के दिन आप खुद में बहुत जादा खोई रहने वाले हैं और हो सकता है कि मैरेड लाइफ में आ सिंग राशी सिंग राशी के लोगों को आज के दिन अपने काम में बहुत ही जादा इन्वाल्व देखा जाएगा इंपोर्टन्ट रिस्पॉंसिबिलिटी दी जा सकती है काम दिया जा सकता है नई जो आपके ऑप्शन्स मिल सकते हैं बिजनस करते हैं तो अच्छा जादा जो इनसे क्यों कर सकते हैं पार्टनर को लेकर कोई डाउट आपके मन में आ सकता है सेहत के लिए हाट से देखा जाए तो आज का दिन पहले से जादा आपका अच्छा रहेगा बेटर रहेगा सेहत आपकी ठीक रहेगी नेकिन जो मानसिक रूप से प्रिडिक है उनक की नंबर की बात करूं है फाइव और भागस्टार के तौर पर मैं आपको दोगी पांच में से साधेती इंस्टार कन्या राशी कन्या राशी वाले लोग आज बड़बोला पन दिखाने के चकर में अपने काम की जगह पर किसी से रिष्टा खराब कर सकते हैं तो कि बड़ी बात पर आप चर्चा करें सेहत के लिए हाथ से दिखा चाए तो आज गले से जूटी दिक्कते आ सकती है आपको या फिर आपको आँखों से जूटी दिक्कत चल रही थी तो बढ़ सकती है पैसों के मामले में स्थिती ठीक है लेकिन आप जहें शाम के सामय तो लाराशी के लोगों को आज के दिन मत भेज से बचने की जरूरत है, हो सकता है, आपका गुस्सा खराब हो जाए, या फिर कोई आपको पालतू की चीजों में इन्वाल्ब करने की कोशिश करें, तो मत भेज से बचना होगा, सेहत के मामले में अच्छा रिजल्ट मिलेगा पहले से कोई surgery हुई थी या बिमार चल रहे थी, तो health आपकी ठीक रहेगी, पैसो के मामले में भी आज के दिन आप निवेश कर सकते हैं, पैसे से पैसा बनाने के बारे में सोचेंगे, रिष्टों में आज आपकी इमानदारी की वेवहार की तारीफ होने वाली है, घर परि आपको दो भी पांस में से, साढ़े तीन स्टार, प्रिष्टिक राशी, प्रिष्टिक राशी के लोग आज के दिन अपने आप में ही खोई रहेंगे, अपने धुन में रहेंगे, मगन दिन अच्छा बीतेगा, आपका भाग्य साहत देगा, सेहत के मामले में भी अच्छा बनाना चाहते हैं, तो क्या करना है, आज कोशिश करनी हैं आपको, कि घर में शाम के समय कपूर जरूर जलाएं, लाकि कलर आपके लिए आज है, वाइट या पिंक, लाकि नंबर की बात करो है, टू, और भागिस्तार के तौर पर में आपको तुम्ही आंस में से ताले हैं, धनुराशी, धनुराशी के लोग आज के दिन बहुत ही जादा पैनिक कर सकते हैं, हर काम में आपको लगेगा बेच्वैनी हो रही है, घर के कोई रिष्टदार या महमान आ सकता है, साथ ही साथ आज के दिन नए रिष्टे बनने की भी संभावना दिख रही हैं, जो लोग दिर्गा की पूजा जरूर करें, लाकि कालर आपके लिए रेड है, लाकि नंबर की बाद करो हैं, ठ्री और भागिस्टार के तौर पर में आपको लोगी पांच में से साथ ही स्टार, मकराशी, मकराशी के लोग आज बहुत ही जादा चिंतित रहने वाले हैं, काम को लेकर चुनता आपकी बढ़ सकती है, साथ ही साथ जो है आपकी चुनता आपकी परसनल लाइफ को पे भी इंपक्त डालने वाली है, तो कोशिश करें बैलेंस बनाने की, आज किसी से भी बेमतलब की बात नहीं करनी है, फिजूर की चीजों में आपको नहीं रहना है, आज एक और चीज आपको ध्यान देनी है, वो है आपके घर की important सामान, महत्यपुर्ण सामान, कीमती सामान, क्योंकि उसके खोने या चोरी होने के संभावना दिख रहे हैं, खराब होने के संभावना, तो खराब रख रखाओ, आज आपकी परिशानी का कारण बन सकता है, ध्यान देना होगा, प्रेमी से या प्रेमिका से यानि लवर्स से अपने या लाइफ पार्टनर से बात करते हुए, शब्दों का चैन ध्यान से कीजिए, महा उपाई दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं, तो क्या करना है, आज की दिन कोशिश करनी है आपको, कि ओम नमश शिवाई का करें, लाकी कलर आपके लिए आज है, क्रीम कलर या फिर गोल्डन कलर लाकी नमबर की बात की जातो है, थ्री और भाग स्टार के तौर पर मैं आपको तूंगे पांच में से साध हीती है, स्टार, कुंभराशी, कुंभराशी के लोग आज के दिन मन ही मन चिंतित रहने वाल लेकिन आज हो सकता है, कि सेहत आपका साथ ना दे, मानसिक तौर पे आप बहुत ज़्यादा परिश्रान रहने वाले हैं, काम में आज के दिन आपकी जो है, उतना ज़्याद आप ध्यान नहीं लगा पाएंगे, महा उपाए दिन को अच्छा बनाना चाते हैं, तो क्या करन हैं, आज किसी दुर्गात मंदर में, किसी देवी के मंदर में लाल गुडहल या लाल फूल अर्पित कर दीजिए, लाकी कलर आपके लिए रेड, पिंक, औरेंज या रेड फैमली में आप कुछ भी इस्तमाल कर सकते हैं, लगी नंबर की बात की जाए, तो वो है 5 और भाग होता है, तो फाल्तु की जगह पे उसको खर्च करना बिल्कुल भी सही नहीं है, या गलत चीजों में आप अगर इंवेस्ट कर देते हैं, गलत जगह पे, जो लोग सटे बाजी में हैं, स्टॉक मार्केट में हैं, बहुत ही ध्यान से, क्योंकि आज के दिन कोई गलत नर्ण के तौर पर मैं आपको दूगी पांच में से साढ़े तीन स्टार, तो जाना हमने कि आज का दिन सभी बारराशी वालों के लिए कैसा रहेगा, आज है नाग पंचुमी, 21 अगस्त है नाग पंचुमी का दिन है, नाग देवता की पूजा करें, और अगर कहीं नाग दिखते हैं, आपको सर्फ दिखता है, तो उनका अश्रवाद लीजिए, आज के दिन सपने में साब का आना भी बहुत आरी लोगों के होता है, तो अगर सपने में साब देखते हैं, तो ये भी आपकी तरक्की, आपके उन्नती का रास्ता दिखाता है, पैसा आता है, जब भी सपने में साब देखता है, तो